दीद्वाना शहर के लाड़नू रोड जाने वाले मार्ग पर एक तेज रफ्तार कार ने विद्यूत पोल को टक कर मार दी, जिसकी वजह से विद्यूत पोल तूटकर नीचे गिर गया। विद्यूत पोल तूटकर गिरते समय विद्यूत आपूर्ती सुचारू रूप से चालू थी, जिसकी वजह से कोई बड़ी जनहानी हो सकती थी, लेकिन स्थानिय लोगों ने तुरंत विद्यूत विभाग को इसकी सूचना दी, विद्यूत विभाग के कर्मचारी मौके पर पहुँचे, और विद्यूत आपूर्ती को बंद कराया गया, विद्यूत पोल तूटने की वजह से आसपास के क्षेत्र की बत्ती गुल हो गई, वही मिली जानकारी के अनुसार एक तेज रफतार कार लाड़नू रोल की तरफ से आ रही थी, और कार ने विद्यूत पोल को टक कर मार दी, जिसकी वजह से विद्यूत पोल तूटकर नीचे सडक पर गिर गया, बताया जा रहा है, कार सवार शराब के नशे में धुत था, जिसके चलते उसने विद्यूत पोल को टक कर मार दी, और मौके से फरार हो गया, घटना में किसी तरह की बड़ी जनहानी बड करवाया गया, और विद्यूत पोल को सही करवाने की कार्रवाई शुरू करवाई गई, जिसकी वजह से बड़ी जनहानी बड़ी दुर घटना नहीं हुई